poco f4 के लिए दो तीन दिन पहले इन्फिनिटी एक्स का एक लेटेस्ट अपडेट आया है। उसके बाद आपके बहुत सारे कमेंट आए कि भाई अपडेट आ गया है, वीडियो लेके आओ, वीडियो लेके आओ। तो मैं उसी समय से डाल दिया था, बट प्रॉब्लम ये है कि मैं थोड़ा सा बिजी था अपने लाइफ में, तो वीडियो थोड़ा लेट मिल रहा है। लेकिन हाँ, जब से ये डाल के यूज हो रहा था बैक में, तो क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और साथ साथ लास्ट में इंस्टॉलेशन भी मैं ऐड कर दूंगा कैसे करना है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हो। अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, और मैं भी इन फ्यूचर जल्दी आपको इसका वीडियो मिलना बंद होने वाला है, क्योंकि जब मैं वीडियो जाता हूँ यार दो सौ तीन सौ के व्यूज रहते हैं, तो ऐसे काम नहीं चलने वाला। जब आप लोग का इंटरेस्ट ही कम हो गया है, पहले के कंपेरिजन में भी बहुत सारे लोगों ने फ़ोन सेल कर दिया है, तो फिर मैं दो तीन सौ के लिए तो काम नहीं कर पाऊँगा, सॉरी फॉर that. तो मैं ये नहीं कह रहा कि भाई वार्निंग दे रहा हूँ हटा दूँगा, मैं अपनी प्रॉब्लम बता रहा हूँ, ठीक है। I hope कि आप समझ पाओगे। तो चलिए अभी फिलहाल देखते हैं जब तक है क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है। ये रोम मुझे अब तक का एस में सबसे ज़्यादा यूनिक और डिफरेंट लगा है, जो कि आपको भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। इसका रिव्यू मैंने है जो poco f5 के लिए कर रखा है, F6 के लिए अभी तक नहीं किया है, अब यहाँ पे F4 के लिए कर रहा हूँ। जहाँ पे आप देख पाओगे कि ये तो आप कस्टमाइज कर सकते हो, बट यहाँ पे आपको डेली डेटा यूजेज वगैरह भी देखने को मिलता है आपका वाईफाई का और बाकी अदर का, जो कि काफ़ी सही है। इसके बाद यहाँ पे हम आते हैं तो इसका जो डायलर है ये थोड़ा सा डिफरेंट है, इसमें हल्का फुल्का डिफरेंट एनिमेशन भी आपको मिलता है और कॉल रिकॉर्डिंग का भी बेनिफिट यहाँ पर आपको मिलता है। तो कॉल रिकॉर्डिंग के लिए किसी भी अदर ऐप पर आपको डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। ऑडियो आउटपुट के लिए यहाँ पे डॉल्बी दिया गया है, जिसकी वजह से आपका ऑडियो आउटपुट भी काफ़ी अच्छा रहेगा, बट कैसा है मैं आपको सुना ही देता हूँ। Hope कि आपको अच्छा खासा आइडिया लग गया होगा। अब वापस आते हैं अपने सेटिंग के अंदर। तो यहाँ पे अगर आप बात करो अबाउट की इसमें, तो आपको अबाउट में देखने को मिल जाता है जो कि हमारा यहाँ पे एंड्रॉयड 15 है, 2.7 का यहाँ पे ऑफिशियल टैग आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद यहाँ पे आपको हमारे मेंटेनर का नेम, 5 अप्रैल का सिक्योरिटी पैच और कर्नल वगैरह आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। इसके बाद बैक आते हैं तो आपको मिलता है सिस्टम, जहाँ पे जेस्चर्स के वही कॉमन से ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जो कि आपके प्रॉपर वर्किंग रहते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता। यहाँ पे फाइल ट्रांसफर के भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे आपको गेम बार दिया गया है, जिसका बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हो और ये आपका प्रॉपर काम करता है। तो गेमिंग के टाइम में ये आपको काफ़ी अच्छा खासा हेल्प प्रोवाइड करने वाला है, तो ये सही आपको ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट वगैरह, जो कि आप यूज कर सकते हो, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती, सब कुछ यहाँ पे परफेक्टली काम कर जाता है। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि रिस्ट्रिक्ट यूएसबी है। यहाँ पे आपका जो डिवाइस इनक्रिप्टेड रहता है, तो ये भी अच्छी बात है कि इसमें कोई इशू नहीं आता। बैटरी के अंदर आपको देखने को मिलता है ये प्रोफाइल, जिसका मैंने यूज नहीं किया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, और क्या रिजल्ट है वो मैं आपको दिखाऊंगा। आइडियल मैनेजर आपको मिल जाता है, स्लीप मोड भी है, जो कि आपका बैटरी सेविंग में भी हेल्प कर देता है। इसके बाद यहाँ पे बाकी अदर चार्जिंग कंट्रोल और स्टेटस वगैरह मिल जाता है, ये अभी के टाइम पे कॉमन हो चुका है, जो कि मोड्स है।
साउंड के प्रोफाइल में बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है डॉल्बी मी साउंड का भी इफेक्ट यहाँ पे दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और ये हमारा क्लियर स्पीकर, तो म्यूजिक आउटपुट से रिलेटेड ज़्यादा शिकायत आपको नहीं होने वाली। यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री है, कूल डाउन का जो फीचर्स है आजकल कॉमन हो रखा है, ये भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। बाकी बेसिक से वही सारे कॉमन ऑप्शन है। वॉलपेपर के अंदर ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं है, लेकिन हाँ जो कुछ भी है काफ़ी सही है। जैसे कई सारे आपको फॉन्ट्स यहाँ पे मिल जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको आइकन पैक देखने को मिल जाता है। अनदर यहाँ पे शॉर्टकट चेंज करने का ऑप्शन आपको मिलता है। लॉक स्क्रीन के अंदर आते हैं तो यहाँ पे आपको dynamic clock, always on, left to check और क्लॉक्स वगैरह के फॉर्मेट मिलते हैं। डिस्प्ले के अंदर आपका ऑटो ब्राइटनेस अच्छे से काम करता है, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती। अलग अलग ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि रियलमी ई वाई में आपने नोटिस करा है, सेम उसी तरीके से है। उसके बाद यहाँ पे एक्स्ट्रा डीम है, टाइम आउट का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको जो डीपी चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप अपने टेक्स्ट वगैरह को छोटा कर सकते हो, बट ज़्यादा करोगे तो भाई आपका फ़ोन ही ऑन नहीं होगा, तो ध्यान रखना इस बात का। बाकी रिफ्रेश रेट का ऑप्शन है, यहाँ पे डिस्प्ले कटआउट दिया गया है, जो कि इसकी नीड तो है नहीं बट they दिया गया है, क्या कर सकते हैं। अब विंडो लेवल ब्लर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, डबल टैप टू वेक का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको डबल टैप टू डोज का ऑप्शन है, tap to sleep status bar वगैरह का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। एक्सीडेंटल वेकअप भी आपको मिलता है प्रिवेंट करने का। टच को थोड़ा सा और रिस्पॉन्स को बेटर कर सकते हो, जो कि यहाँ पे पहले से ही काफ़ी सही लगा मुझे। एंटी फ्लिकर भी दिया गया है और H D R brightness mode भी दिया गया है, जो कि एच बी एम के नाम से आप जानते हो। अनदर यहाँ पे वही सारे बेसिक से ऑप्शंस है, लेकिन आप जैसे इस पर टैप करते हो काफ़ी कुछ चीज़ें आपके सामने आ जाती है, जो कि हर जगह थोड़ा डिफरेंट यूआई आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करी गई है। ये सिंपल सा मोनेट कस्टमाइजेशन है, जो कि एवरी रोम में आपने नोटिस किया है। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कस्टम क्लॉक वगैरह, जो कि इस तरीके से स्लाइड करने के बाद आपको अलग अलग लुक देखने को मिलेंगे और काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पे क्लॉक्स ऐड किए गए हैं। तो जो भी आपको क्लॉक्स यहाँ पे रखना है वो चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो और इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका जो अप्लाई का पॉपअप आ जाता है। यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन के भी अलग अलग क्लॉक्स प्रीव्यू आपको मिल जाते हैं। तो ये प्रीव्यू है ना इस तरीके से, ये थोड़ा डिफरेंट सा है और ये मुझे अच्छा भी लगा है। I hope कि आपको भी पसंद आएगा। तो इस तरीके से सेलेक्ट करो, जो भी अच्छा लगे उसे आप अप्लाई कर लो। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आपको बैक पे मिल जाता है वेदर का सेटिंग और ये है विजेट्स वगैरह, जो कि आपने एवोल्यूशन में देख रखा है। एक दो रोम में आपने ये चीज़ नोटिस करी है, जो कि आपको अपने लॉक स्क्रीन में दिखाई देगा, जो कि यहीं से आप एक्सेस कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ठीक है, ये चीज़ें सही है। और यहाँ पे फेस अनलॉक वगैरह भी आपका वर्किंग है और फिंगरप्रिंट भी आपका यहाँ पे वर्किंग रहता है, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती, प्रॉपर वर्किंग है। अनदर यहाँ पे आपको डेफ्ट वॉलपेपर का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे जो कि क्यू स्टाइल्स का ऑप्शन है, कैरियर लेवल का ऑप्शन है, चार्जिंग एनिमेशन, चार्जिंग बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाता है, ऑफ एनिमेशन आपको मिल जाता है, फिंगरप्रिंट नोटिफिकेशन और पॉकेट मोड वगैरह भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जो कि आप यूज कर सकते हो। अनदर यहाँ पे थीम पैक मिल जाता है, जहाँ पे बूट एनिमेशन आप बदल सकते हो। कुछ दिए गए हैं जैसे गूगल का, साइबर पंक का, कॉल्ट का और ईवो का।
अनदर यहाँ पे वॉलपेपर का ऑप्शन जो कि आप यहाँ पे ब्लर कर सकते हो इनेबल और डिसेबल। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो कि मैं ब्लर कर रखा हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको डिसेबल दिखाई दे रहा क्योंकि जब भी आप यहाँ पे चेंज करते हो ना तो इस तरीके से you I restart का रिक्वेस्ट तो आता है, बट ऑटो you I request नहीं यहाँ पे काम करता, आपको एक बार मैनुअली सिस्टम को रीस्टार्ट करना पड़ता है। तो मैंने इसे डिसेबल कर दिया है, लेकिन अभी तक मैंने सिस्टम को रीस्टार्ट नहीं करा है, जिसकी वजह से वॉलपेपर ब्लर यहाँ पे ऑटो रिमूव नहीं हुआ। तो रिबूट करूँगा तो हो जाएगा। ये चीज़ एक छोटी सी कमी में कहूँगा कि देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पे सेटिंग आइकन वगैरह चेंज करने का ऑप्शन है, फॉन्ट्स वगैरह, आइकन सिग्नल वगैरह, वॉल्यूम पैनल वगैरह है, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो मैंने इस तरीके से बदल रखा है। बाकी यहाँ पे ये नेविगेशन बार के भी है, तो सारे शॉर्टकट कुछ इसी तरीके से आपको देखने को मिलते हैं, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगा है, काफ़ी यूनिक सा है जो दिया गया है डिफरेंट स्टाइल में, तो पसंद आया मुझे। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है स्टेटस बार, जहाँ पे आइटम कस्टमाइजेशन के ऑप्शन आपको मिलते हैं, लॉक का है, बैकग्राउंड चिप जो कि क्लॉक के पीछे देख पा रहे हो ना, कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, तो जो भी चाहिए वो आप यहाँ पे रख सकते हो। बैटरी बार है, नेटवर्क ट्रैफिक वगैरह है, फोर जी है, इंडक्टर वगैरह है, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है मीडिया प्रोजेक्शन प्राइवेसी इंडक्टर, और यहाँ पे आपको पैडिंग कंट्रोल भी आपको देखने को मिलेगा। क्यूएस के अंदर आपको क्यूएस पुल डाउन के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे डेटा यूजेज पैनल जो कि मैंने यहाँ पे सेट कर रखा है, ये वाला। उसके बाद यहाँ पे और भी कई सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं क्यूएस वगैरह के, एनिमेशन वगैरह के, मीडिया प्लेयर वगैरह के, जो कि आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। क्लॉक हेडर वगैरह भी आप चेंज कर सकते हो, और यहाँ पे उसके यूआई वगैरह है कैसे रखने हैं, तो बहुत कुछ आपको यहाँ पे मिलता है आपके क्यूएस से रिलेटेड, जो कि आप इन्हें अपने हिसाब से बदल सकते हो। यहाँ पे एओडी कस्टमाइजेशन है जो कि आप ऑलवेज ऑन, एज लाइटिंग वगैरह कंट्रोल कर पाओगे। बटन के अंदर आपको आंसर, वैकअप, यहाँ पे हैप्टिक्स वगैरह, परसेंटेज वगैरह देखने को आपको मिल जाता है। अनदर पावर मेनू में क्या कुछ रखना है वो चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे आपको कॉम्पैक्ट का, ऑन गोइंग का, वाइब्रेट का और फ्लैश लाइट वगैरह के ऑप्शन आपको मिलते हैं। टीम का यहाँ पे पूरा नेम वगैरह दिया गया है। नेविगेशन बार में फ्री फॉर्म का, यहाँ पे एंड्रॉयड 15 का जो साइड बार है वो मिल जाता है। नेविगेशन मोड के अंदर आपको सर्कल टू सर्च भी देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ से यूज में ला सकते हो। मिसलेनियस के अंदर hide developer status, hide app list, smart pixel, ignore window secure flag, और बाकी यहाँ पे कुछ स्पूफ वाले फीचर्स भी आपको मिलते हैं जो कि आपके यहाँ पे काम करते हैं। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है प्ले स्टोर वगैरह का, गेमिंग वगैरह का, फोटो स्टोर वगैरह का, और ये सारी चीज़ आपके वर्किंग रहती है, जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आता। और यहाँ पे जैसे एक बार रीस्टार्ट का एक ऑप्शन आया था ना, अगर आप इसका यूज करते हो तो आपका फ़ोन एक बार रीस्टार्ट हो जाएगा और जो कुछ भी आपने यहाँ पे चेंज किया ना वो सारी चीज़ें आपकी अप्लाई हो जाएगी। बट सम टाइम जैसा कि आप देखोगे अभी तक रीस्टार्ट नहीं हुआ, फर्स्ट टाइम ये हो गया था बट अभी नहीं हुआ। तो ये छोटे मोटे में कहूँगा कि इसके अंदर ग्लिच है जो कि फिक्स होने की ज़रूरत है और मैं भी आने वाले अपडेट में फिक्स हो जाएंगे। बट जो कस्टमाइजेशन दिए गए हैं, यूआई दिया गया है, वो मुझे पसंद आया है, काफ़ी अच्छा लगा। रही बात इसके बाद परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है इस रोम का वो देख लेते हैं। तो आते हैं अपने गैलरी रिजल्ट के ऊपर। सबसे पहले यहाँ पे आपको सिस्टम डिफॉल्ट इतने ही ऐप मिलते हैं। ये दो वेरिएंट में अवेलेबल है, एक वनीला और एक कोर। तो कोर वाला यूज करना जिसमें आपको प्ले स्टोर मिलेगा, वनीला में आपको अलग से जीएस वगैरह का लफड़ा लेना पड़ेगा, तो मैं वो रिकमेंडेड नहीं करूँगा। वाइपर फॉर एंड्रॉयड यहाँ पे दिया गया है जो कि वाइपर एफएक्स है, ये काम करता है, आप इसका बेनिफिट ले सकते हो। बैटरी ड्रॉप यहाँ पे 29 के बाद मॉर्निंग में आता है 25, जहाँ पे आप देखोगे 3% का बैटरी ड्रॉप है जो कि एट आवर्स ट्वेल्व मिनट में हुआ है।
अनदर चार्जिंग जो कि 52 में 75 गया है, वही 100 के आसपास गया है, तो 80 के बाद स्लो चार्जिंग होता है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देता है। अनदर यहाँ पे जो कि हमारा अनटू स्कोर है काफ़ी अच्छा खासा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सीपीयू टोटल काफ़ी सही है, थोड़ा टोटल किया है उसका दोबारा जब मैं चेक करता हूँ तो आप देख सकते हो सीपीयू टोटल 3,35,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 2,79,000 है, जहाँ पे 89 का परसेंटेज निकल के आया है, काफ़ी सही है। लेकिन हाँ, फ़ोन आपका कूल डाउन रहेगा तभी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपका वार्म हो रहा है, हीट हो रहा है तो आपको थ्रोटलिंग वगैरह देखने को मिलेगा, स्कोर भी कम मिलेगा। तो ये मत कहना कि भाई आपने इतना दिखाया था मेरा इतना क्यों नहीं आ रहा, तो ये चीज़ ध्यान में रखना। और ये है काफ़ी बेहतरीन गीकबेंच रिजल्ट जो कि आपको पसंद आने वाला है। अनदर डे का बैटरी ड्रॉप जो कि 66 के बाद मॉर्निंग में आता है, यहाँ पे 62 यानी 4% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि इस वक्त थोड़ा सा ज़्यादा मैं कहूँगा कि है। कॉल रिकॉर्डिंग के बेनिफिट आपको मिलते हैं इसके डायलर में ही, जो कि मुझे पसंद आया है। उसके बाद कैमरा वगैरह मैंने चेक किया है, काम करता है, डिवाइस आपका सर्टिफाइड रहता है और सेफ्टी नेट वगैरह आपका पास, जिसकी वजह से आप बैंकिंग ऐप वगैरह यूज कर पाओगे, तो टेंशन नहीं है। एल वन का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलेगा, फोटो स्टोरेज की सेटिंग दी गई है तो वो भी आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपका जो गेमिंग फीचर्स है वो भी ऑन रहता है, जैसे कि एक्सट्रीम अल्ट्रा और एक्सट्रीम प्लस का फीचर्स, तो इसमें भी आपको कोई दिक्कत या शिकायत नहीं आने वाली, प्रॉपर काम करता है। और अभी तक इसका जो ब्लर नहीं हटा है ना, मैं जैसे रीस्टार्ट करूँगा वो हट जाएगा। तो मैं आपको एक बार रीस्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ। और देखो रीस्टार्ट का जो स्टाइल है ना वो भी थोड़ा सा डिफरेंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और ये रहा सिस्टम यूआई, अगर आप सिस्टम यूआई को भी रिफ्रेश कर देते हो विदाउट रीस्टार्ट किए हुए तो जो भी आपने चेंज किया है वो आपको दिख जाएगा। जैसे कि आप देखो वॉलपेपर मेरा अब नॉर्मल हो गया, क्योंकि मैंने यूआई को रीस्टार्ट नहीं करा था, ना ही फ़ोन को रीस्टार्ट करा था। तो कुछ इस तरीके से ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। तो मेरे तरफ से तो ये रोम रिकमेंडेड है, बट थोड़ी बहुत चीज़ें इंप्रूव होने की ज़रूरत है जो कि मैं भी आने वाले टाइम में हो जाएगी, बट स्टिल आप इसे यूज कर सकते हो। रही बात डालना कैसे है, तो आप इसे ऑरेंज फॉक्स से फ्लैश कर लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे करना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और लाइक शेयर जरूर कर देना। I hope कि आप लोग थोड़ा सपोर्ट दिखाओ ताकि मुझे इसे कैरी करने में भी खुशी हो, ठीक है। फ़ोन के ऑफ होते ही power turn and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो कर देगा। अब आपको अपने फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करना है, सारे इंपॉर्टेंट फाइलें रिक्वायर्ड जो भी है उसे आपको प्लेटफॉर्म टूल के अंदर मूव कर लेना है और सीएमडी कमांड को ओपन करना है। सीएमडी कमांड जैसे ही ओपन होता है आपको या तो पहले ड्राइवर चेक करने के लिए कमांड रन कर देना है या फिर direct T dollar P orange fox installation का जो भी आपका सपोर्टेड कमांड है वो आपको टाइप करना है और अपना T dollar P orange fox का इमेज फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और फ्लैश कर देना है। जो भी रिक्वायर्ड रिकवरी रहेगा वही यूज करना है। उसके बाद कमांड डालना है रिबूट टू रिकवरी का, जिससे आपका फ़ोन रिबूट कर जाएगा रिकवरी के अंदर। और अब रिकवरी से आपको ब्राउज करना है क्या, आपकी सपोर्टेड फाइल को वन बाय वन करके सेलेक्ट करते जाओ, फ्लैश करते जाओ। और मे बी अगर फ्लैशिंग के दौरान कोई भी एरर आता है तो ऐसे में रिबूट टू रिकवरी करो और रोम को फिर से रीफ्लैश कर लो। और रिबूट टू रिकवरी के टाइम पे मे बी आपका है जो टी डॉलर पी या ऑरेंज फॉक्स रिप्लेस होकर डिफरेंट रिकवरी शो कर सकता है। तो वैसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हो कि उस रोम को नए रिकवरी के साथ दोबारा रिफ्लैश कर दो। अगर रिफ्लैश प्रॉपर हो चुका है तो आप डायरेक्ट फॉर्मेट करके रिबूट कर लो, आपका जो भी ओएस है वो बूट कर जाएगा विदाउट किसी इशूज के। और ये जो स्टेप मैंने आपको बताया है ये सेम फॉलो कर सकते हो आप अपने हाइपर ओएस को फ्लैश करने के लिए, एओएसपी वाले किसी भी रोम को फ्लैश करने के लिए, सेम चीज़ें यहाँ पे होगी। बस आपको ध्यान रखना है कि जो भी फ्लैश कर रहे हो वो प्रॉपर फ्लैश हो जाए, कोई भी एरर ना आए। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.